दोस्तो लास्ट व्लोग पे आप लोग ने देखा मेरा तेजपूर से दॉंग तक पौछने का जर्णी और इस व्लोग पे आप लोग देखेंगे दॉंग विलेज से मेरा सन्राइज व्यूपर्ण तक पौछने का जर्णी सती साथ वहां पे जो मैंने नाइट केम्पिंग कि सब कुछ मैं आप लोगो दिखाऊंगा इस व्लोग पर वीडियो को अंतक देखे और मेरे साथ विटनेस किजिए दा बीटिफुल दॉंग बेली एत नाइट सो दोस्तों फाइनाले मैं अभी हूँ दॉंग बेली पर टोटाली अकेला हूँ अभी मैं केम्प लगाऊंगा के खाना खाऊंगा और पानी का वो दिखकत है मेरे पस बस एक लिटर पानी है सो पानी लाना में भूल गया और बाइक जो है सब कुछ नीचे छोड़ दिया मैं अभी आप लोगो दिखाता हूँ क्या क्या है समान इधा टेंट इधा बैग माई शूज यह पर जैकेट जास लिपिंग बैग कहां पर टेंट लगाऊंगा मैं सोच रहा हूँ कुछ भी द करना सो दोस्तो पहले जो है टेंट लागा लेता हूँ क्योंकि हावा पहुत है तीज हो रहा है तो दोस्तो टेंट यहां पी लगाता हूँ उपर में जो है पाइंट्री का देख रहा हूँ पाइंट्री है कि नहीं अगर रहे का पाइंट्री तो जो है प्रॉब्लम हो सकता है इसको लगाते हैं देखो है हर किसी को तो एक नएक दिन मरना है डर डर के मर के क्या फाइदा है ना जो होगा देखा जाएगा यह चीज जब मैं बुड़ा हो जाओंगा और कोई बेट में पड़ा हो रहा होंगा रात को तब मैं जो है यह चीज याद करूँगा कि मेरा लाइफ में ऐसा कुछ हुआ था और वो चीज मैंने किया था कैमेरा तो यहाबा हो रहा है आकेला हो ना इसलिए लग गया मेरा अलिशाना घर नावाई नीडे पत्थर चले एक पत्थर ढूंते दोस्तों यह सब बंकर है जहाँ पे इंडिया चैना का बैटल हुआ था अरे भाई पत्त्र ने मिल रहा है क्या करूँ मिल गया कर दोस्तों केम्प जो है लगबक बनकर तयार है अभी अपना स्लिपिंग लेके जाते हैं कैम का अंदर बाकी बैक भी सब लेके आते हैं वहाँ पे दूर हम लोग आग चल रहा है यह दा मेरा कैम्रा बैक इसमें पार बैक है यह बार बैक नहीं रहा तो मैं भी नहीं रहूंगा तो कुछ ऐसा दिखते है देखिए इसको ऐसे कुछ बांदा चलिए अभी टेंट का अंदर जाते हैं जागत को अंदर पे रखते हैं सीधा वला स्पेस रखते हैं स्लिपिंग बैक के लिए और खाना पीना इसको अंदर पे रखते हैं चोटा सा एक बैक यह रहा स्लिपिंग बैक चलिए आग है थोड़ा बहुत ऐसा कुछ है चलिए बेले बैड मिला लेते हैं उसके बाद सुएंगे दोस्तों फाइनले में पोर्च चुका हूँ इंडिया का फर्स्ट सन्राइज व्यूपाइंट यहापे जो है इंडिया का सबसे पहले सन्राइज होता है इस जगा का बारा में मैंने जो है छोड़ा डेम पे किताबों में बुक्स में बढ़ा था सुना था बहुत जगाओ पे लेकिन आज उसी जगा को मैं एक्स्प्लोर करने के लिए खूद आया अकेला नीचे है होटेल पर बहुत कुछ है बट मैं वहाँ पे नहीं रहा मैं द जहेल पाएगा की नहीं यह रहा मेरा रात का दिनर मुस्दुर और इसमें है ड्राइफूट इसमें है गुड़े बिस्कित अरे डेट्स भी धाग डेट्स कहा रगतिया तेल बेग में रह गया बाइक में चलिए इसको जो है अभी फोड़ते हैं तेस्ट लागे ना लागे मुझे जही खाना होगा फर्स्टाम खा रहा हूँ एक्शली इसको दूद में मिला के खाता है लेकि में परस दूद है नहीं मिक्स्ट ड्राइफूट इसको बाकी रात को सोता सुत्वे खा जाओंगा यह रहा ड्राइफूट्स नीचे है दूस्ट भी पार्विंग भी डेड़ हो गया चार्जी नहीं पार्विंग में खातम एक काम करता अभी जल दिखा के सोचाता हूँ देन अप्लों के सत कल मिलता हूँ क्यों कि मोबल का चार्ज भी बचाना है सो दोस्तों देखिए यह रहा डबल लेयर स्लिबिंग बैग ऐसा कुछ है दिस दे फर्स्ट लेयर और दिस द आउटर लेयर दे सेगेंड वन दो लेयर है करिमां छेए फीट है लंबाई सामान सब कुछ यह पे रागा है थंडा कर ज्यादा वातों में यह से यह दोनों जै खुल गया अरे भाई साम लाइफ में फर्स्ट टाइम वास कितना शांत है जल्दी उठेंगे जल्दी उठेंगे आज का दिन कुछ ऐसा गया आज का दिन और एक डिरिम पुरा हुआ इंडियास फर्स्ट सांडराइज प्यूपाइंट दा लैंड ओफ संडराइज को रुना आगे यार मैं बहुल नहीं पाऊंगा मैं कितना खुश हो यहां तक आने के लिए क्या किया अप लोगों ने तो देखाई है शिलिकुरी से बहले दिन आया तेजपूर उसके बाद तेजु तेजु से आ जाया यहां पर डाइरेक्ट दॉंग कुछ ऐसा है इसमें अभी आप लोगे सब बात करके पूरा जो है इसको चेन लगा दूँगा कल जाएंगे काहू पे काहू पे जो है और एक दानी है इस वास ब्रोग जो शुच को अगति डराइंगे की बात मौट जाएंगे काहू था क्या अटीज विल्ग कि बात आएंगे काहू पांभ टूरा छोगा क्यांगे काहू इसलें विल्यक सावाइंगे का पूर को चाल सुच काहुट कए टीज ए टीज